एग्जाम्पल 22 तक लास्ट क्लास में हम लोगों ने किया था। आज हम लोग लगाएंगे सबसे पहले एग्जाम्पल नंबर 23 और उसके बाद एक्सरसाइज 5.2 पर आ जाएंगे। ठीक है, देखिए एग्जाम्पल नंबर 23 में बेटा क्वेश्चन लिखा हुआ है, x के सापेक्ष साइन कॉस एक्स स्क्वायर का अवकलन कीजिए। ये फंक्शन है f x is equal to sine cos x square का अवकलन करना है और वो भी x के सापेक्ष बताया जा रहा है। ठीक है, तो आपको लास्ट क्लास में इसके बारे में बताया गया था, एक चैन रूल आपको दिखाया गया था करके हमने उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी करके दिखाए थे आपको। ठीक है, तो आप चाहो तो टी मानकर कर लो, या अगर आप सीख गए हैं तो थोड़ा सा डायरेक्ट भी कर सकते हो, उसमें टी मानकर करने में काफ़ी बड़ी प्रोसेस आ जाती है। तो अगर आप थोड़े से एक्सपर्ट हो गए हैं तो डायरेक्ट भी करके देख सकते हैं, उससे भी हमारा आंसर आ जाता है। और यही आपको आगे सीखना ही है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आप टी मानकर करोगे तो आप एक घंटे तक क्वेश्चन ही करते रहोगे, कोई थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन आएगा तो, तो थोड़ा सा डायरेक्ट सीखने की कोशिश करिए। वैसे अगर हम टी मानते तो किसको मानते? अगर हम टी मानते तो यहाँ कॉस एक्स स्क्वायर को टी मानते और साइन टी बन जाता फिर ये। ठीक है, लेकिन मैं उससे नहीं करूंगा, थोड़ा सा जल्दी करने के लिए मैं, अ, डायरेक्ट मेथड यूज करूंगा। अवकलन करना है तो x के सापेक्ष अवकलन करने पर x के सापेक्ष अवकलन करने पर x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो d dx of f x, इधर भी हम लिखेंगे d dx और एफ एक्स की जगह पर क्या लिखेंगे, साइन कॉस एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आगे और भी क्वेश्चन आसान होंगे आपके। सबसे पहले हमको जो मिलेगा हम वही फॉर्मूला लगाएंगे। हमें मिला साइन, साइन में आपने किस चीज का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, साइन एक्स का। तो आप एक काम करेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए क्या कर लेंगे, एक्स मान लो, तो ये बन गया साइन एक्स। साइन एक्स का अवकल गुणांक क्या होता है, कॉस एक्स। तो हमने लिख दिया कॉस और हमें लिखना है एक्स, तो एक्स हमने माना किसको है, तो इसी को हम नोट कर देंगे।
अब क्या आंसर आ गया? नहीं। अभी आप ये देखिए कि आपने जिसको x माना था, क्या वाकई में वो केवल x था? ऐसा तो नहीं है, वो तो cos x square है। तो ऐसी सिचुएशन पे क्या करना पड़ता है, जिसको हम x मानकर अपना काम बनाते हैं उसका हमें अवकलन करना पड़ता है, उसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। तो फिर मैंने लिख दिया d d x of cos x square. अब केवल इतना लिखेंगे, पूरा नहीं लिखना, क्योंकि केवल इसी को तो हमने x माना था, तो बस इतना लिख देंगे। अब ये लिख दिया cos, cos x square into cos x square का आप करना है, तो cos x square का फिर से मैं आपको बताऊं, डायरेक्ट हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है। अगर हमारे पास डायरेक्ट कोई फॉर्मूला नहीं है तो ऐसे हालत में हमको क्या करना पड़ेगा, इस एक्स स्क्वायर को हम क्या कर लेते हैं, x मान लो थोड़ी देर के लिए। अगर इसको आपने x मान लिया तो अब इसको क्या पढ़ेंगे आप, cos x। cos x square का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट डायरेक्ट नहीं मालूम, लेकिन cos x का तो मालूम है। cos x का क्या होता है, माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन और x माना किसको है आपने, तो माइनस साइन एक्स स्क्वायर। क्या अब आंसर आ गया? अभी नहीं। क्यों? क्योंकि अभी आपने जिसको x माना है क्या वो वाकई में x है? ऐसा नहीं है, वो तो एक्स स्क्वायर है। और अगर वो एक्स स्क्वायर है तो आप ऐसे बच नहीं सकते, उसका अवकलन x के सापेक्ष करना पड़ेगा आपको। तो फिर से यहां लिख दीजिए d d x of x square. ये माइनस चाहे तो आप आगे कर दें, minus cos cos x square into sine x square, और एक्स स्क्वायर का differential coefficient x to the power n का फॉर्मूला लगेगा, n x to the power n minus one. तो एक्स स्क्वायर का जब लगाने जाओगे तो ये टू एक्स आ जाएगा। कुछ चीजों के ना आप सीधे सीधे याद ही कर लो, और ये कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है। जैसे d d x of x square का सीधे two x, d d x of x का differential coefficient one, d d x of under root x का भी आएगा one upon two under root x. Under root x का आप चाहें ये सोचें कि ये कैसे आ गया, तो अंडर रूट एक्स को आप कर सकते हैं, अंडर रूट एक्स को लिख सकते हैं x to the power one by two, और उसके बाद उसमें x to the power n का फॉर्मूला लगाइए, यही मिल जाएगा आपको। ये आंसर तो हमारा आ गया, इस बार हमें किसी को भी कुछ मानना नहीं पड़ा, तो आंसर आ गया। बस इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिकली नोट कर दो आप। माइनस, माइनस के बाद टू एक्स Sine x square into cos cos x square. ये आ गया d d x of f of x, फलन का x के सापेक्ष अवकल गुणांक। आप देखिए आंसर आपका आ गया है ना, और छोटे में आ गया। नहीं तो अगर इसी को t मानते तो ये आंसर थोड़ा सा बड़े ज्यादा लॉन्ग कैलकुलेशन पहुंचती है आपके। तो ऐसे आप सीखो, कॉम्पिटिटिव के लिए भी ये बेनिफिशियल रहेगा आपको, और यहाँ पर भी आपका टाइम बचाएगा ये, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम लोग एक्सरसाइज 5.2 पर, यहीं से स्टार्ट कर देते हैं। एक्सरसाइज 5.2 फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक से आठ में x के सापेक्ष निम्नलिखित फलनों का अवकलन कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर एट तक जितने भी फंक्शन हमको दिए गए सबको हमें x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। तो जो फंक्शन हमको दिया गया है वो है sine x square plus five, लेकिन अपनी सुविधा के लिए हम इसे एफ एक्स भी मान सकते हैं, हम चाहें तो इसे y भी मान सकते हैं। तो f x is equal to क्या हुआ, sine x square plus five. यही क्वेश्चन है ना हमारा। चलो ठीक, अवकलन करना है x के सापेक्ष, तो यहां लिखेंगे x के सापेक्ष x के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो हम इसको लिखेंगे d d x of f of x is equal to, इधर भी लिखेंगे डी डी एक्स और एफ ऑफ एक्स की जगह पर ये नोट कर देंगे sine x square plus five. ठीक, अब फिर से ध्यान से देखिए, हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो हमें सबसे पहले क्या मिला, साइन, और उसके साथ है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। क्या आपको sine x square plus five का डायरेक्ट फॉर्मूला याद है? नहीं, हमको तो साइन एक्स का बताया गया है, तो हम इसको क्या कर लेंगे, इसको एक्स मान लेंगे। तो जब बेटा आप इसको एक्स मानोगे तो इसको क्या पढ़ोगे फिर, साइन एक्स, और साइन एक्स का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट कॉस एक्स। तो हमने लिखा कॉस और एक्स, एक्स तो हमने इसको माना हुआ है, तो यही नोट कर देंगे पूरा, x square plus five. Answer आ गया क्या? अभी नहीं, क्या करना पड़ेगा ये चेक करो कि आपने जिसको एक्स माना है क्या वो रियल में केवल बस एक्स ही है, ऐसा नहीं है, वो एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, तो उसको आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, d d x of x square plus five, इसी को तो एक्स माना था, इसको करना पड़ेगा।
अब ये cos x square plus five, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट अभी मैंने बताया क्या होगा, टू एक्स, और ये five, this is a constant term, किसी भी कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आप जानते हैं कि जीरो होता है, लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया हमने इसे। तो इस तरह से d d x of f of x is equal to two x, उसको इससे मल्टीप्लाई करवा देंगे तो two x into cos x square plus five, and now this will be our answer. समझ आ रहे हैं आपको? तो इस तरह से ये हमारा question no.1 हो गया। question no.2 पे आ जाते हैं। question no.2 है cos sine x, cos sine x, ये सब कंपोजिट फंक्शन है, means combination of more than one function, two function या टू से ज्यादा के कॉम्बिनेशन मिलेंगे आपको यहाँ पर। इसको भी x के सापेक्ष अवकलन करने हैं तो लिख देते हैं x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर यह लिख दिया d d x of f x is equal to d d x of cos sine x. अब आप फिर से देखें, अवकलन जब करने चले तो सबसे पहले क्या मिला मुझे, कॉस। तो क्या डायरेक्ट आपको कॉस साइन एक्स का फॉर्मूला याद है? नहीं मालूम हमको। तो ऐसी सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़े के लिए एक्स मान लेंगे। समझ आया आपको? अब अगर हम इसको एक्स मान लेंगे तो ये क्या बन गया पूरा, कॉस एक्स। कॉस एक्स का अवकलन गुणांक आप जानते हो, कॉस एक्स का क्या होता है, माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन और हमको एक्स लिखना है, एक्स तो हमने इसको माना है तो यही लिख देते हैं minus sine sine x into. अब आप ये चेक करो कि जिसको आपने एक्स माना है क्या वो वाकई में केवल एक्स है? नहीं, क्या है वो? तो उसको क्या करना चाहिए, अवकलन करना चाहिए हमको उसका। तो हम लिख देंगे d d x of sine x, इसी को तो आपने एक्स माना था ना, अच्छा, minus sine sine x into sine x का अवकल गुणांक। अब ये हमको आता है, इसमें हमें किसी को एक्स मानना नहीं पड़ेगा, कॉस एक्स। इस तरह से d d x of f of x is equal to minus cos x into sine sine x, ये हमारा आंसर आ गया। Question number two. Question number three देखिए, हम चाहें तो किसी को भी अपनी सुविधा के मुताबिक y भी मान सकते हैं, एफ एक्स मान के भी कर सकते हैं, y मान के भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे sine a x plus b, sine a x plus b, I think sine a x plus b को डिफ्रेंशिएट हम लोग कर चुके हैं लास्ट क्लास में, किया था क्या हमने? सही बताइए, कर चुके हैं ना? ठीक, तो फिर आप इसको करिए, या मैं कर देता हूं, दो मिनट लगेंगे ना, करें, चलिए आप कर लीजिए। तो फिर ये आपको आ जाएगा। ये हम लास्ट क्लास में जब आपको, अ, बेसिक कॉन्सेप्ट सिखा रहे थे, जब आप इंट्रोडक्शन दे रहे थे, उस वक्त एग्जाम्पल स्वरूप हमने वहां पर लिया था। ठीक, फोर्थ नंबर पे sec tan under root x, इसको भी मैं y मान सकता हूं, sec tan under root x, x के सापेक्ष अवकलन करना है तो लिख देते हैं x के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो x के सापेक्ष अवकलन करिए, इसमें लिखेंगे d dx of y is equal to d dx, y की जगह पर हम लिखेंगे sec tan under root x। अब फिर से सोचिए और बताइए, सबसे पहले आपको कौन सा फलन मिल रहा है? सेक फंक्शन। तो क्या sec tan under root x का डायरेक्ट कोई फॉर्मूला मालूम है आपको? नहीं मालूम। तो उसके लिए हम क्या कर देंगे, इसको हम x मान लेंगे। अगर इसको आप x मानोगे तो अब क्या पढ़ा जाएगा, sec x। तो sec tan under root x का नहीं मालूम है, पर sec x का डिफरेंशिएशन हमको मालूम है। तो sec x का क्या होता है, sec x into tan x, x की जगह पर tan under root x लिखना ही है हमको, क्यों? क्योंकि यही x माना है हमने। अब क्या आंसर आ गया? नहीं, आपने जिसको x माना है that is not really x, that is tan under root x, तो उससे आपको अवकलन करना ही पड़ेगा, आप ऐसे बच नहीं सकते हैं। तो यहां पर लिख देंगे डी डी एक्स, जिसको माना था उसको, किसको माना था आपने बताइए, Sec tan under root x को, केवल tan under root x को x माना गया था, तो बस इसी को नोट कर लीजिए आप, tan under root x। अब आप मुझे बताइए सबसे पहले कौन सा फंक्शन यहां मिल रहा है? tan। तो क्या tan under root x आपको आता है? नहीं, हमको तो tan x आता है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए x मान लेते हैं, थोड़ी देर के लिए हम इसको x मान लेते हैं। तो ये हो जाएगा sec tan under root x into tan tan under root x। अब हमने बताइए किसको x मान लिया? अंडर रूट x को। तो क्या पढ़ा जाएगा? Tan x, tan x का अवकल गुणांक sec square x, x तो हमने इसको माना है, तो ये लिखेंगे। क्या आंसर आ गया? रोक दें बस यहीं से? नहीं, क्यों? क्योंकि जिसको हमने x माना है वो वाकई में x नहीं है, वो अंडर रूट x है। तो ऐसे हालत में क्या करेंगे आप? अंडर रूट x को डिफ्रेंशिएट करेंगे, और अंडर रूट x का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट अभी मैंने बोला कि इसको आप लर्न कर लीजिए, ये बहुत जगह आपको मिलेगा, one upon two under root x. फिर इसके बाद कुछ नहीं करना। तो ये हम लिख देंगे, देखें sec tan under root x into tan tan under root x sec square under root x into one upon two under root x. ठीक, अब इससे आप चाहें तो थोड़ा सा सिस्टमेटिकली नोट कर सकते हैं। आप लिख सकते हैं sec square under root x upon two under root x, sec under root x upon two under root, बाकी ये नोट कर सकते हैं sec tan under root x into tan tan under root x। इस तरह से ये d d x of y की वैल्यू आपको मिल जाएगी। और ये हो गया हमारा question no.4। ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो रही है आपको? समझ आ रहा है ना सभी को? तो ठीक है, आप इसे नोट करें। इसके बाद question no.5 को हम करते हैं। ठीक है, question no.5 पे लिखा हुआ है function sine a x plus b upon cos c x plus d. इसको आपको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। आपको याद आ रहा होगा, आपको एक क्वोशेंट रूल बताया गया था जिसमें दो फलनों के भागफल का अवकलन करने का तरीका था, अंश और हर। क्या फॉर्मूला था? हर इंटू अंश का अवकल गुणांक माइनस अंश इंटू हर का अवकल गुणांक बटे। याद आ गया सभी को? बस वही लगाना है हमें। तो x के सापेक्ष अवकलन करने पर X के सापेक्ष अवकलन करने पर, देखो x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो ये बन जाएगा d d x of y is equal to, यहाँ भी करेंगे d d x of sine a x plus b upon cos c x plus d. ठीक है, आप देख सकते हैं बेटा इसमें ये अंश है न्यूमरेटर और ये हर है डिनोमिनेटर। ठीक है, चलिए फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हर, तो cos c x plus d into differential या डेरिवेटिव ऑफ न्यूमरेटर, तो d d x of sine a x plus b minus अंश लिखेंगे तो sine a x plus b into d d x of हर, हर लिखेंगे तो cos c x plus d upon square of denominator cos c x plus d का whole square, cos c x plus d का होल स्क्वायर। बस अब इसको कैलकुलेट कर देना है आपको। इसको तो ज्यों का त्यों लिखे रहे, इसको आपको कुछ भी नहीं करना। हाँ, इसके आगे डी डी एक्स लगा है तो जिसमें डी डी एक्स लगेगा उसको एक्स के सापेक्ष अवकलन करना है आपको, इसको करना है। अब इसको साइन एक्स होता तो डायरेक्ट हम कॉस एक्स लिख दिए होते, लेकिन sine a x plus b है तो हमको इसे एक्स मानना पड़ेगा। साइन एक्स आ गया, साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, तो कॉस और एक्स की जगह पर ए एक्स प्लस बी। अब आप ये देखो कि क्या जिसको आपने एक्स माना वो वाकई में केवल एक्स है, क्या है तो फिर ए एक्स प्लस बी, तो उसका अवकलन आपको करना पड़ेगा d d x of a x plus b minus minus ये है sine a x plus b multiplied by, इसमें भी इसको करना है, इसको तो कुछ करना नहीं था, इसको तो हमने सेम वैसा ही लिख दिया। इसमें cos c x plus d का हमको डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं आता, तो हम सी एक्स प्लस डी को क्या मान लेंगे, एक्स, तो ये इसको क्या पढ़ेंगे कॉस एक्स, कॉस एक्स का डिफरेंट डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो मिलेगा minus sine c x plus d. अब फिर से आप सोचिए जिसको आपने एक्स माना दैट इज रियली एक्स नहीं, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसका अवकलन आपको करना पड़ेगा अपॉन। अब देखो धीरे धीरे और एक चीज सीख लो कि ये बार बार डी डी एक्स लिखते हैं, ये भी लिखना बंद कर दो। जब आपको पता लग जाए कि सी एक्स प्लस डी का डिफरेंशिएशन करना है तो सी एक्स का सी बाहर, एक्स का वन और डी का जीरो, सी आ जाएगा इसका। ठीक है, तो आगे से हम इसको और छोटा कर लेंगे। इसको अगर आप करोगे तो cos square C x plus D, यहां पर देखने की जरूरत है कि ये है cos C x plus D into cos A x plus B, इसको डिफरेंशिएट करोगे तो ए आ जाएगा, ए बाहर होगा, एक्स का वन हो जाएगा तो ए बचेगा और बी का तो जीरो हो जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट टर्म है। Minus sine A x plus B, हाँ ये माइनस ने इस माइनस को प्लस कर देना है, तो sine A x plus B into sine C x plus D, और इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे तो सी आ जाएगा, बाकी जीरो हो जाएगा, जैसे यहाँ ए आ गया था, upon cos square C x plus D. आप बस वैसे यही आंसर आ जाना चाहिए, थोड़ा सा सेट करके लिख दोगे तो आंसर आ जाएगा A cos C x plus D into cos A x plus B plus C sine A x plus B into sine C x plus D upon cos square C x plus D. ये आ गया derivative of given function with respect to x. समझ आया कि नहीं आया आपको? ठीक है, तो नोट करिए। इसके बाद हम question no.6 पे आते हैं। ये आंसर बिल्कुल सही है। हाँ, अगर आपको ये देखना है कि सही है तो फिर वो कैसे आएगा जो आंसर सीट ने दिया हुआ है, तो हम उसको ला सकते हैं। देखो कैसे ला सकते हैं, इसको आप सेपरेट कर दीजिए। D d x of y is equal to, यहां पर मैं आपको करके दिखा देता हूं, देखिए d d x of y is equal to, बेटा ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा सा एक स्टेप कम में करूंगा। आप इसके नीचे पहले इसको लिखोगे, फिर प्लस इसके अपॉन में भी इसको लिखोगे, सेपरेट कर रहे हैं ना हम टर्म्स को। तो जब बउआ आप इसके नीचे इसको लिखोगे तो ध्यान से देखिए, cos c x plus d से cos c x plus d cancel हो जाएगा, कैंसल हो जाएगा, क्या बचेगा a cos a x plus b upon cos c x plus d। तो यह आ जाएगा a cos A x plus B, देखो a cos a x plus b और नीचे में एक cos c x plus d बचेगा, उसको हम कर देंगे sec c x plus d plus, अब इसकी बारी आई, सी है सॉरी, इस पे सी लिख दिया। जब इसके नीचे इसको लिखोगे तो ये क्या बनेगा, कैंसिल तो कुछ हो नहीं पाएगा कहीं से भी, तो ये बना लेगा सी, ध्यान से देखना, sine c x plus d upon इसका एक cos c x plus d, tan c x plus d बना लेगा, tan c x plus d. अब क्या क्या बचा, sine a x plus b बचेगा, sine a x plus b multiplied by, और इसका एक cos c x plus d बचा, वो उस ऊपर जाकर के multiplied by sec c x plus d बच जाएगा। अब आप चाहें तो sec c x plus d common ले सकते हैं, sec c x plus d अगर हम कॉमन करेंगे तो क्या रह जाएगा, a cos a x plus d plus c tan c x plus d into sine a x plus d. ऐसे आंसर आ रहा है, ऐसे भी नहीं आ रहा है, ठीक। तो इस तरह से आप कर सकते हो। तो देखो अगर आप यहीं से भी छोड़ देते तो भी सही था, कुछ गलती उसमें नहीं थी, समझ रहे हैं? तो आप बिल्कुल परेशान मत होना कि एग्जामिनेशन हॉल में जब आप बैठे तो आपको लगे इसमें आंसर क्या आ रहा होगा, ऐसा नहीं सोचना है। आपने यहाँ तक किया, इसके बाद इसको छोड़ देना है। यहाँ से भी आप छोड़ देंगे तो भी फुल मार्क्स मिलेंगे, यहाँ से करके छोड़ेंगे तो भी फुल मार्क्स ही आपको मिलेंगे, ठीक। तो ये हमने कौन सा कर लिया बेटा, question no.5 कर लिया। अब आ जाते हैं question no.6 पर। question no.6 में है cos x cube into sine square x to the power five. ये क्वेश्चन है हमारा question no.6 पर। इसको भी हमें x के सापेक्ष अवकलन करना है, तो यहां लिख देते हैं x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, चलिए x के सापेक्ष अवकलन करते हैं अब हम इसका। तो d dx of y is equal to d dx of Cos x cube multiplied by sine square x to the power five. ठीक है, इसमें ध्यान से देखना बेटा, ये दो फंक्शन आपको दिखाई दे रहे हैं और दोनों फलन आपस में मल्टीप्लिकेशन में है, तो यहाँ पर लेबिनिट्ज रूल लगेगा, आप याद करो थोड़ा सा। प्रोडक्ट रूल याद आया? दो फलनों के गुणनफल का अवकलन कैसे करते थे? प्रथम फलन गुणे दूसरे का अवकलन प्लस दूसरा फलन गुणे पहले का अवकलन। दोनों में एक का अवकलन करो, एक को ऐसे ही लिख दो, प्लस दूसरे का करो, फिर पहले वाले को ऐसा लिख दो, इस तरीके से। तो कैसे करना है बताइए। इसको ऐसे ही लिखना है पहले और इसका डेरिवेटिव करना है, डी डी एक्स ऑफ, देखो बउआ, sine square x to the power five को क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, sine x to the power five का होल स्क्वायर। देखो साइन स्क्वायर थीटा को साइन थीटा का होल स्क्वायर तो लिख सकते हैं ना, तो साइन स्क्वायर थीटा को साइन थीटा का होल स्क्वायर तो लिख सकते हैं, लिख दिया हमने। प्लस इसको हमने इसे लिखा, इसको इसका डिफरेंशिएशन किया, अब इसको ऐसा ही लिख देंगे, sine square x to the power five और इसका डिफरेंशिएशन कर देंगे कॉस एक्स क्यूब का। समझ आया बेटा आपको? अच्छा, अब देखिए ये cos x cube d d x of y multiplied by, अब इसमें आप मुझे सोच करके बताएं, सबसे पहले क्या दिख रहा है आपको, किसका अवकलन लगाना चाहिए मुझे? Very good, x to the power n. हमारे पास sine x to the power five का होल स्क्वायर है, पर इसका हमें कोई सूत्र नहीं मालूम है भाई। तो हमने क्या किया, हमने थोड़ी सी अपनी सुविधा के लिए इसको x मान लिया। अब अगर इसको x मान लेंगे तो आप क्या पढ़ोगे इसको, एक्स स्क्वायर। समझ आ गया? अगर आप इसे एक्स स्क्वायर पढ़ेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट क्या होता है, टू एक्स। तो हम लिखेंगे टू एक्स, एक्स मीन्स ये इसको एक्स माना है ना आपने, तो sine x to the power five. लेकिन क्या आपने जिसको एक्स माना वाकई में केवल एक्स है? नहीं, तो उसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा आपको। D d x of sine x to the power five लिख दिया साथ में हमने और आगे बढ़ गए।
इसको तो ऐसे ही लिखना है क्योंकि इसके साथ तो डी डी एक्स है नहीं, तो डिफ्रेंशिएट हमको इसको नहीं करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट हमें इसको करना पड़ेगा क्योंकि इस पे डी डी एक्स लगाया हुआ है। सबसे पहले क्या मिला, कॉस। तो कॉस एक्स क्यूब का सूत्र तो हमको आता नहीं है, तो हम एक्स क्यूब को थोड़ी देर के लिए क्या मान लेते हैं, एक्स। तो अब ये बन गया कॉस एक्स, कॉस एक्स का differential coefficient minus sine x, x की जगह पर एक्स क्यूब, ठीक है। लेकिन हमने जिसको एक्स माना है वो वाकई में एक्स नहीं है, वो एक्स क्यूब है, तो उसका डेरिवेटिव हमको करना पड़ेगा, ठीक। Is equal to two cos x cube into sine x to the power five. अब इसमें आप देखो जरा, साइन मिल रहा है तो sine x to the power five का तो वहाँ फॉर्मूला आता नहीं हमको, तो हम x to the power five को क्या मान लेंगे, एक्स। तो ये बन गया साइन एक्स। साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, तो cos x to the power five. लेकिन फिर से देख लो कि इसको आपने एक्स माना, क्या वाकई में एक्स है, क्या है फिर वो x to the power five, तो उसका डेरिवेटिव आपको करना पड़ेगा भाई। फिर आगे बढ़ जाइए, ये माइनस इस प्लस को माइनस कर देगा, तो minus sine square x to the power five into sine x cube, और एक्स क्यूब का derivative x to the power n का फॉर्मूला लगाएंगे, n x to the power n minus one, तो three x to the power three minus one करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू, ठीक। ये two cos x cube into sine x to the power five into cos x to the power five, और x to the power five में फिर से x to the power n का फॉर्मूला लगाएंगे, तो five x to the power four minus, इसमें ये चीजें आगे नोट कर लो आप, three x square sine x cube into sine square x to the power five. वैसे डिफ्रेंसिएशन तो हो चुका है, बस थोड़े से नंबर्स को अगर कुछ कॉमन हो रहा है तो वो ले लो या सेट करके लिख दो, जैसा भी लिख सकें। कॉमन तो कुछ नहीं हो रहा है मुझे लगता है, बहुत ज्यादा अगर आप कॉमन कर भी पाओगे तो एक्स स्क्वायर कॉमन कर लोगे, यहाँ एक्स यहाँ चार है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, मत करो, छोड़ दो। क्या लिख दो बस सीधे से, पांच को दो से गुणा करवा देंगे, Ten x to the power four, उसके बाद कॉस एक्स क्यूब, या इसको थोड़ा सा बना सकते हैं आप। देखो थोड़ा ध्यान से देखिएगा सभी बच्चे, इसमें ऐसा करो बउआ आप ये ये लिख दो, ये लिख दो, तो ये क्या बन जाएगा five x to the power four into cos x cube. अब जो बचा बेटा उसको ध्यान से देखिए, two sine x to the power five cos x to the power five. आपको नहीं लगता कि two sine theta cos theta, two sine theta cos theta क्या फॉर्मूला क्या होता है, साइन टू थीटा। तो हम यहां पर कर सकते हैं साइन टू और थीटा की जगह x to the power five minus three x square into, इसमें तो कुछ नहीं हो सकता, sine x cube into sine square x to the power five. बस यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये हो गया question नंबर सिक्स, ठीक है। एक्सरसाइज 5.2। अच्छा, उन्होंने इसमें मल्टीप्लाई करवा दिया, चलिए कोई बात नहीं है, ये भी सही है आपका। तो आप अब आप समझ भी रहे होंगे आप फिलहाल कि आंसर के चक्कर में हमको नहीं पड़ना, लेकिन हाँ याद रहे आप बहुत समझदारी से करिएगा, क्योंकि आपकी गलती होने पर क्वेश्चन का आंसर गलत हो सकता है आपसे, ठीक। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। प्लीज आप इसे नोट करें, इसके बाद आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे अब हम लोग, जिसमें है बुआ फलन आपका y is equal to two under root cot x square, ये फंक्शन है और इसको हमें x के सापेक्ष अवकलन करना है। तो हम यहाँ लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलन करने पर, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, देखना बेटा इसको हम लिखेंगे d d x of y is equal to, यहां पर होगा d d x of two under root cot x square. अब आपको याद होगा फलन, फलन के साथ कांस्टेंट टर्म है, तो इसको हम बाहर कर देंगे और d d x of under root cot x square, ठीक है। अब ध्यान से देखो, क्या आपको under root cot x square का डायरेक्ट डिफरेंशिएशन पता है? नहीं मालूम। लेकिन अगर बेटा हम इसको x मान लें किसको? अंडर रूट के अंदर वाले इस नंबर को। तो अगर इसको पूरे को x मान लेंगे हम तो क्या पढ़ेंगे? Under root x. Under root x का हमको पता है one upon two under root x, तो one upon two under root x, तो one upon two under root x, x की जगह पर क्या लिखा जाए? X, जब हमने कॉट एक्स स्क्वायर को माना है तो x की जगह वही लिखा जाएगा। लेकिन, लेकिन आप ये सोचो कि क्या जिसको आपने x माना है रियल में वो x है, तो क्या है वो बताइए। कॉट एक्स स्क्वायर जब रियल में वो x है नहीं, आपने मान के अपनी सुविधा के लिए कर लिया है, तो फिर उसको क्या करना पड़ेगा? उसको अवकलन करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा आपको। तो बताइए डी डी एक्स किसका अवकलन करना पड़ेगा? जिसको हमने x माना होगा। किसको माना है? कॉट एक्स स्क्वायर को। तो कॉट एक्स स्क्वायर, टू से two cancel, one upon under root cot x square into. अब यहां पर भी क्या आपको डायरेक्ट कॉट एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन पता है? हमें कॉट एक्स का मालूम है, तो हम थोड़ी देर के लिए इसको क्या कर लेते हैं। अब ये कॉट एक्स बन गया, कॉट एक्स का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट बताइए, minus cosec square x, minus cosec square x किसको माना गया है? तो कॉसेक स्क्वायर एक्स की जगह एक्स स्क्वायर। फिर से बताओ जिसको आपने एक्स माना, अब वो इस बार एक्स है केवल, क्या है वो? तो उसको डिफ्रेंशिएट कर दो, और एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आपको मालूम है टू एक्स, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? अब ध्यान से देखना, ये माइनस, ये माइनस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट टू एक्स और cosec square x square upon under root cot x square, बस यही हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक, आंसर चेक करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने फिर कुछ उल्टा पुल्टा किया होगा, जो हम करेंगे वो करेंगे नहीं ऐसा। ठीक, ये कौन सा हो गया? सेवेंथ। एट्थ नंबर पे आ जाते हैं, y is equal to cos under root x, इसको x के सापेक्ष अवकलन करना है, तो यहां लिखेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। देखो इसको बेटा लिखेंगे d d x of y is equal to d d x of cos under root x. अब आप मुझे बताओ कॉस अंडर रूट एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, हमको नहीं मालूम, तो हम ऐसे सिचुएशन पे अंडर रूट एक्स को क्या कर लेंगे, तो कॉस एक्स बन गया, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स, लेकिन एक्स तो हमने अंडर रूट एक्स को माना है, तो minus sine under root x. अब जिसको हमने एक्स माना ये रियल में तो एक्स आए नहीं, तो इसका हमको अवकलन करके यहाँ पर रखना पड़ेगा। अंडर रूट एक्स का differential coefficient one upon two under root x, तो पहले इसी को नोट कर दो, ये आ जाएगा minus sine under root x और इसका one upon two under root x आएगा तो वो टू अंडर रूट एक्स ये आ गया। ये हो गया हमारा question no.8। नहीं समझ में आई बात आपको? ठीक है, ओके। इसके बाद question no.9 पर आ जाते हैं। question no.9 पे एक फंक्शन हमको दे दिया गया है, f x is equal to mod of x minus one where x belongs to R, x is equal to एक पर। देखो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं, ध्यान से सुनना। सिद्ध करिए कि फलन f x is equal to mod of x minus one जिसमें x belongs to R है, यानी कि जो x है वो रियल नंबर के सेट को बिलोंग करता है, x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। आपको ये सिद्ध करना है कि ये जो फलन हमने दिया है x is equal to one पर ये डिफरेंशिएबल, डिफरेंशिएबल नहीं है, नहीं है प्रूफ करना है, है ऐसा नहीं प्रूफ करना है, नहीं है प्रूफ करना है, ठीक है। आपको बेटा मैंने बताया है ये एक मॉडुलस फंक्शन है और मॉडुलस फंक्शन को क्या आप सिग्नम फंक्शन में बदल सकते हैं? बताइए, आपको हमने बदलना भी सिखाया है। F x is equal to x minus one is equal to zero करोगे तो x is equal to one, तो ये होगा plus x minus one if x is greater than और equal to one, and it will be minus x minus one if x is less than one. कोई फंक्शन किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है कि नहीं डिफरेंशिएबल है, इसके लिए क्या करना पड़ता है बता सकते हैं आप मुझे? Left hand derivative, right hand derivative हमको निकालना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालेंगे at x is equal to one. क्या आप बच्चों को याद है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए क्या होता है? X tends to one negative F of x minus f of one upon x minus one. याद करिए f tends to c negative जब लिखते थे तो f of x minus f of c upon x minus c लिखा जाता था। तो आज हमने x tends to one negative लिखा तो f of x minus f of one upon x minus one, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद आप चाहें तो कॉन्टिन्यूटी की तरह यहां भी बेटा आप लिख सकते हैं, माना x is equal to one minus h, if x tends to one then h tends to zero. अब इसे कैसे कन्वर्ट हो जाएगा, limit h tends to zero f of one minus h, x की जगह वन माइनस एच लिखेंगे ना, minus f of one upon one minus h minus one. नहीं समझ आया? आप इसको और कर लीजिए, limit h tends to zero f of one minus h, इसमें x की वैल्यू एक से छोटी है, अगर x की वैल्यू एक से छोटी है तो ये लगाना पड़ेगा हमको, तो हमको f of one minus h चाहिए, ये सूत्र लगाएंगे और x की जगह पर वन माइनस एच लिखेंगे। देखो तो हम लिखेंगे माइनस x की जगह पर क्या लिखेंगे, वन माइनस एच, नहीं sorry, one minus h minus one. फिर से f of one minus h के लिए ये फॉर्मूला लगेगा और x की जगह वन माइनस एच लिखेंगे, तो माइनस लिखा, x की जगह वन माइनस एच लिखा और माइनस वन कर दिया, ठीक। F of वन की वैल्यू निकालनी है, क्या आप बता सकते हैं एफ ऑफ वन कैसे निकाला जाए? एफ ऑफ वन का मतलब क्या है, x बराबर एक पर फलन का मान, तो x बराबर जब एक है तो ये वाला मान यूज करना है हमको, और उसमें भी x की जगह लिखना क्या है, वन, तो वन माइनस वन लिखोगे, माइनस लिखा और लिखेंगे वन माइनस वन अपॉन ये, हाँ वन से वन कैंसिल हो गया, माइनस एच, ये वैल्यू आ गई, ठीक है। अब इसे आप और सॉल्व कर लीजिए, limit h tends to zero, यहां भी तो बेटा वन से वन कैंसिल हो जाएगा, ये वन से वन कैंसिल हो जाएगा, ये क्या बन जाएगा, ये प्लस एच हो जाएगा, और ये क्या है, माइनस एच, एच से एच कैंसिल हो गया, माइनस वन आया ना, और उसमें लिमिट अप्लाई करो, तो लिमिट अप्लाई करना है मतलब एच की जगह जीरो लेना है, पर एच होगा तो लिखेंगे, एच है नहीं तो जो है उसको तो नोट कर दो कम से कम। ये आ गया left hand derivative, not left hand limit, this is left hand derivative. Left hand limit होता था कहां, कॉन्टिन्यूटी में, और डिफरेंशिएबिलिटी में क्या होगा, तरीका लगभग वही है, थोड़ा बहुत चेंज रहेगा, बस थोड़ा सा ध्यान बहुत देना है जब आप इनकी वैल्यू निकाल रहे होते हैं उस वक्त बहुत अच्छे से आपको सोच समझ के काम करने, जल्दी में आपसे कोई गलती नहीं होनी चाहिए। Now we, uh, will find right hand derivative. Right hand derivative के लिए फिर से माना x is equal to 1 plus h. If x tends to 1 then h tends to 0. ठीक है, अच्छा अब फिर से राइट हैंड डेरिवेटिव के लिए क्या सिंबल बना था, limit x tends to 1 positive f of x minus f of 1 upon x minus 1। ठीक, अब नेक्स्ट स्टेप इसकी क्या बन जाएगी बेटा बोलो, limit h tends to 0 f of 1 plus h minus f of 1 upon 1 plus h minus 1. This is limit h tends to 0 f of 1 1 plus h. In this case our x is greater than 1, एक प्लस एच है, एक से बड़ी वैल्यू के लिए, एक से बड़ी वैल्यू के लिए ये लगेगा, और उसमें भी x की जगह पर 1 प्लस एच लिखेंगे, तो ये लगाओ और इसमें 1 plus h minus 1। F of 1 की वैल्यू मतलब एफ ऑफ 1 का मतलब x is equal to एक पर फलन का मान, तो x बराबर एक पर फलन का मान तो यही होगा, और इसमें x की जगह क्या लिखना पड़ेगा, एक लिखना पड़ेगा, तो 1 माइनस 1 अपॉन 1 से 1 कैंसल हो गया, h यहां पर भी 1 से 1 कैंसिल हो गया, ये आया limit h tends to 0, ये 1 से 1 कैंसिल होके 0 हो गया, तो ये बना h upon h, ये कितनी आ गई वैल्यू 1। क्या left hand derivative right hand derivative के इक्वल आया? अगर इक्वल नहीं आया तो हम क्या कह सकते हैं, अतः दिया गया फलन x बराबर 1 पर अवकलनीय, बस तो लिख देंगे क्योंकि left hand derivative is not equal to right hand derivative, therefore we can write that the given function means दिया गया फलन x बराबर 1 पर X बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। अब आप मुझे बताएँ, ये आपको समझ आ गया कि नहीं आ गया? आ गया तो ठीक है, इसे हम साफ कर देते हैं। Next question number ten last है, उसको भी सॉल्व कर लिया जाए। question number ten में है भैया, सिद्ध करिए कि महत्तम पूर्णांक फलन यानी कि f x is equal to box x where x is greater than zero but less than three, x का मान जीरो से बड़ा और तीन से छोटा है। हम ऐसे भी लिख सकते थे कि x की जो वैल्यू है वो जीरो और थ्री के बीच ओपन इंटरवल पे है, चाहे तो ऐसे लिख दो या ऐसे लिख दो आप। ये जो फलन है वो x बराबर एक तथा x बराबर दो पर अवकलित नहीं है, ये आपको सिद्ध करके दिखाना है। X बराबर एक पर और x बराबर दो पर। आप देखो एक और दो दोनों पर हमें दिखाना है कि अवकलित नहीं है, मैं किसी एक पर आपको करके दिखाऊंगा। अब आप डिसाइड कर लो एक पर देखना है कि दो पर, टू पर, एक पर, चलो ठीक, एक पर हम आपको अवकलित करके दिख, अवकलित नहीं है ये करके दिखा देते हैं। तो at x is equal to one, ठीक है, उसके लिए हमें दो चीजें निकालनी होती हैं, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और right hand derivative. Left hand derivative माना x is equal to one minus h, यदि x tends to one तब h tends to zero. अब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए क्या सिंबल बनता है, sorry, limit x tends to one negative f of x minus f of one upon x minus one. What will be its next step? Limit h tends to 0, f of 1 minus h into f of 1 upon 1 minus h minus 1. F of x की वैल्यू बॉक्स x, तो f of 1 minus h की वैल्यू क्या होगी? ये हो जाएगी बॉक्स 1 माइनस h। नहीं समझ आया? आया? अच्छा, माइनस एफ ऑफ 1 की वैल्यू, तो एफ ऑफ एक्स अगर बॉक्स एक्स है तो एफ ऑफ 1 होगा बॉक्स 1, बस 1 से 1 यहां कैंसल, माइनस एच। अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, सॉल्व करेंगे तो इसमें क्या मिलेगा आप देखो, 1 minus h, box 1 minus h की वैल्यू क्या होती है, 1 होगी या और कुछ होगा? देखो ये एक से छोटा होगा और एक से छोटा अगर कोई नंबर है तो उसके लिए महत्तम पूर्णांक फलन कौन होगा, जीरो। आप ऐसे देखो ना, एक से छोटा अगर कोई नंबर है एक से छोटा अगर कोई नंबर है, यानी कि वो है 0.9, तो इसका बॉक्स की वैल्यू बताइए, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन 0, बड़े से बड़ा फलन लेकिन 0.9 से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो इसकी वैल्यू 0 आ जाएगी। Limit h tends to 0, 0 minus इसकी value 1 upon minus h, then limit h tends to 0, 1 upon h, limit apply कर देंगे तो क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी। ठीक है, अच्छा इसके बाद राइट हैंड डेरिवेटिव आ जाइए। राइट हैंड डेरिवेटिव उसके लिए माना x is equal to 1 plus h, यदि x tends to 1 तब h tends to 0। इसके बाद राइट हैंड डेरिवेटिव के लिए limit x tends to 1 positive f of x minus f of 1 upon x minus 1। Next step हो जाएगी limit h tends to 0 f of 1 plus h minus f of 1 upon 1 plus h minus 1। Limit h tends to 0, f of 1 plus h की वैल्यू क्या होगी, box 1 plus h, box 1 plus h minus f of 1, f of 1 की वैल्यू कितनी आएगी, बॉक्स 1, यहाँ 1 से 1 कैंसिल हो गया h। अब इसको सोच कर बताइए कि बॉक्स 1 प्लस एच का मान क्या होगा, 1 आएगा, क्योंकि ये वैल्यू 1 से ज़्यादा होगी। अब अगर वैल्यू 1 से ज़्यादा है तो 1.1 होगी और 1.1 का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन 1 आएगा, तो इसकी जगह पर लिख देंगे 1 माइनस इसकी 1 upon h. Limit h tends to 0, 0 upon h. अब 0 में h से डिवाइड करिए कितना आ जाएगा, 0, और फिर उसमें लिमिट अप्लाई करिए। अब लिमिट तो अप्लाई करने का मौका नहीं मिलेगा, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आई, ए, sorry left hand derivative infinity, right hand derivative कितना आया, ओ इसमें मैंने लिखा है left hand derivative is equal to right hand derivative, जबकि left hand derivative is not equal to right hand derivative. Similarly यहां पर भी left hand derivative is not equal to right hand derivative, therefore x is equal to 1 पर दिया गया फलन अवकलित नहीं है, दिया गया फलन अवकलित नहीं है। तो इस तरीके से ये एक्सरसाइज भी आपकी कंप्लीट हो जाती है। ये समझ आया आपको? यहाँ पर इज नॉट इक्वल टू बेटा, क्योंकि ये आया था माइनस वन और ये आया है प्लस वन, इसलिए इज नॉट इक्वल टू लिखेंगे इसको हम। अब कल जब आप आएंगे तो 5.3 एक्सरसाइज का इंट्रोडक्शन और इसके बाद क्वेश्चंस स्टार्ट कर देंगे सॉल्व करना, ठीक है। तो आज मैथमेटिक्स में इतना ही रखेंगे, आगे और भी बहुत सारी पढ़ाई करेंगे नेक्स्ट क्लास में। चलते हैं, मिलते हैं कल फिर। Thank you.